दोस्तों सावधान हो जाईए क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी बाते बताने वाले हैं जो शायद कुछ लोगों के दिल और दिमाग को जटका देने वाली है खास कर ऐसे लोग जो बाबा जी या फिर पाखंडी साधू महाराज को मानते हैं दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं हमारे देश में देवी देवताओं और धार्मी गतिविदियों को बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है यानि हम अपने धर्म और उसके प्रती अपनी निष्ठा को सबसे उपर ही दर जा देते हैं यहां तक कि हम उस पर इतना ज़ादा विश्वास करते हैं कि असलियत को न परकते हुए जो हमारे सामने दिखता है या फिर हमें बताया जाता है उसे सच समझ लेते हैं और हमारे इसी भोलेपन का फायदा उठा कर कुछ दुराचारे लोग अपना फायदा करने की कुशिश करते हैं उसी केटेगरी में आते हैं भारत के कुछ बाबा जिनके असली सच्चाई हम आज आपको बताने वाले हैं लेकिन दोस्तों ऐसे ही और वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल फैक्ट जिनी को सब्सक्राइब करके बाजू वाली घंटी जरूर दबा दे हम अकसर देखते हैं कि कई सारे लोगों के शरीर में भगवान या फिर भूत प्रेत आते हैं यानि उनके आसपास वाले लोग ऐसा दावा करते हैं क्योंकि वो लोग खुद पर काबू न रखते हुए अजीब अजीब हरकते करते रहते हैं और ये चीज़ देखकर उनके घरवाले उन लोगों को किसी पीर बाबा या पीर फकीर के पास ले जाते हैं और इसी बात का फायदा उठाकर वो ढूंगी बाबा अपनी घिनोनी हरकत को अंजाम देते हैं वैसा ही एक वीडियो में हुआ जब इस लड़की के शेरीर में कोई आत्मा होने का दावा उसके घरवालों के द्वारा किया गया तभी उसको एक पाखंडी पीर बाबा के पास ले जाये गया और इलाज के तौर पर इस पाखंडी बाबा ने उस लड़की को जोर सादबा कर मंत्र फूंकुना शुरू कर दिया लेकिन देखते ही देखते ऐसा लगने लगा जैसे वो बाबा लड़की के इज़त पर हाथ डाल रहा है वो लड़की सांस ना आने के कारण चिला रही थी लेकिन उसके घरवालों ने ये सब उस बाबा का इलाज समझ कर कुछ नहीं किया दोस्तो सच में ये देखकर मुझे इस लड़की के माबाब की मूर्कता पर विश्वास नहीं हो रहा अलग लग तरह से इलाज करने वाले बाबाओं की वीडियो बार बार वाइरल होती है लेकिन फिर भी अंद भगत लोग उनी के पास अपनी समस्या ले कर जाते हैं ऐसे एक बाबा आसाम में है जिसका लोगों को ठीक करने का तरीका देखकर आप अपने आखों पर विश्वास नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये बाबा लड़की और महिलाओं को किस करके ठीक करता है जिसके कारणि ये बाबा पूरे आसाम में चुम्मन बाबा के नाम से प्रसिद्ध हुआ राम प्रकाश नाम का इबाबा खुद को विश्वागवान का अलतार बताता है और इसके इस घटिया काम में इसकी मा भी इसका साथ देती है ये बाबा गाउं में रहने वाली हर उरत को अपनी किस से किसी भी बिमारी से ठीक करता है लेकिन 22 अगस्त 2019 को इस बाबा और इसकी मा को पुलिस द्वारा पकड़ कर जेल में डाल दिया गया और आशागरते हैं गाउं की महिलाओं को अपने वश में करने वाले इस पाखंड़ी बाबा से जेल में चक्की जरूर पिस्वाई होगी दोस्तो वीडियो में दिखाई दे रहा है ये ढूंगी बाबा अपने भक्तों से ठगी करने का एक अनोखाई तरीका निकाल लेता है जिसके लिए वो मंदिर में हाथ हिलाते हुए नाचने लगता है और उसके नाचते ही उपर से पैसों की बारिश होने लगती है जिसे देखकर हर कोई हैरान हो जाता है लेकिन वो बाबा अपने भक्तों को ये कहता है कि उसके नाचने पर उपर से पैसों की बारिश होती है लेकिन वो ये नहीं बताता कि उपर से उसी के चेले पैसे फेंक रहे हैं ऐसा डास करके उस छोटू बाबा ने बहुत सारे लोगों से पैसे इट लिये और आज वो पुलिस की कोशिशों के बावजूद कहीं पर भाग गया है। लेकिन जो भी हो मैंने तो आज तक ऐसा बाबा पहली बारी देखा है। दोस्तो कमेंट करके बताईए आपको इस बाबा की भूंदू लोगों को ठगने की तरकीब कैसे लगी। दोस्तो गुर्मीत राम रहीम का नाम न सुनाओ तो शायद आप वोने कुछ नहीं सुना। क्योंकि कुछ सालों पहले राम रहीम जो खुद को भगवान का मेसेंजर बताता था सोशल मीडिया पर चाया हुआ था। राम रहीम का कहना माने तो वो खुद भगवान से बाते करने का दावा करता था और जो बाद में जूट साबित हुआ। लेकिन शरम की बात तो यह है कि जूट को मानने वाले लाखों नहीं बलकि करोडों लोग हमारे भारत में मौझूद है जो इस बाबा की शक्तियों पर भरोसा करते हैं। यहां तक कि यह बाबा इतनी पहुंचे हुई चीज थी कि उसने अपने उपर एक फिल्म भी बना दी जिसमें एक्टर भी खुद था डिरेक्टर भी खुद था यहां तक कि फिल्म में गाने भी गाता था। ने खुद की सेना पाल कर रखता था। इस बाबा पर लगे सभी आरोप सिद्ध हो गए और आज यह बाबा जेल की हवा खा रहा है। जो पूरी तरह से एक फर्जी बाबा था। और ऐसी हरकते करके बाबा लोगों से पैसे लूट कर अपना घटिया धंदा चलाता था। जिसके बाद इस बाबा की उपर कई सारे गंबीर आरोप लगे। जैसे कि इस बाबा ने एक बार हजार लोगों को समोसे में अमली पदार्थ डाल कर एक कमरे में बंद कर दिया था। साथ में ही इस बाबा पर कई बार महिलाओं के साथ बत्तमीजी करने का आरूप लगा दोस्तों मुझे लगता है ये बाबा पहले जरूर कोई समोजे का ठेला जलाता होगा तबी तो ये आज जाकर बार-बार समोजे खाने ही बात करता है पालक पनीर कब बनाया और कब खाया बाबा पालक पनीर नहीं खाती में मुझे नहीं पसंद है यह धोकला दोसा बड़ा सामने आ रहा है कहां दिखा आपने या कब खाया दोस्तों सबसे आखर मैं ऐसे बाबा की बात करते हैं जिसे अगर हम दुनिया का सबसे पाखंडी बाबा कहीं तो वही गलत नहीं होगा जी हाँ मैं उसी आसाराम की बात कर रहा हूँ जिस पर कई सारे गंभीर और घिनोने आरोप लगे हैं जैसे कि हत्या, बलातकार और लोगों से पैसे लूटना वगरा वगरा मतलब ऐसा कोई भी गंदा काम नहीं है जो आसाराम ने ना किया हो एक चैनल की महिला पत्रकार ने पहली बार आसाराम बाबा का स्टिंग ओपरेशन किया जिसमें उसे साफ ये कहते हुए देखा जा सकता है कि वो उस महिला पत्रकार के साथ सोना चाहता है साथ ही उस टिंग ओपरेशन में बाबा को ये कहते हुए भी देखा गया कि हमारे आशरम में तो चंबल के डाकू को भी जगा मिलती है और पुलिस भी उनका कुछ बिगार नहीं पाती जिसके बाद ये वीडियो बहुत तेजी से वारल हुआ लेकिन सीबी आई जाच के बाद आज ये बाबा हवालात में है और इसका बाहर निकलना लगभग नामुम्किन है दोस्तों हो सके तो आगे से अपने परिवार को किसी भी बाबा पर विश्वास करने से पहले दस बार सोचने को कहना क्योंकि वो अगला आसाराम भी हो सकता है दोस्तों बस यही ते कुछ धूंगी बाबा जो अपने घटिया हरकतों से बाज नहीं आए ये वीडियो आपको कैसा लगा फीडबैक जरूर दीजिए और पसंद आया तो जल्दी से लाइक ठोक दो अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करो और चाहते हैं उस वीडियो का अगला पार्ट तो कमेंट में लिक दिना नेक्स्ट पार्ट अन्यवाद